यह फर्टिलाइजर हमने जो तयार किया है इसको हम गो संजी और खाद बोलते हैं इसमें 100 लिटर पानी में 30 किलो गाय का देख साजा गोबर डाला हुआ है तीन लिटर गोमुत और एक किलो गूल तो अब यह 300 लिटर किया है तो उसके तीन मुना करते हैं हमें 90 किलो 9 किलो गोमुत नबवे किलो गाय का गोबर आजा गोबर गोवज का बहलो का भी चलेगा और तीन किलो गूड डाल के इसको दस दिन फर्मंट होने दिया है अब फ़सल को सप्लाई करना है तो हमारी में चैनल के उपर हम लोग इसको अगूटे जैसे धार यह पानी में डालते हैं और इसका पानी पूरे खेट में प्रावाई करता है इस तरह से यह खाथ के वज़े से हमारी फ़सल बहते राती है और यह दस दिन में तयार हो जाता है यह खाथ को पहले दिन हमने डाल दिया फिर पानी से भर दिया तो दस दिन में यह तैयर हो जाती है